तो हमने अभी तक क्या सीखा कि टॉर्क जो होता है उसको निकालने का तरीका क्या होता है R F sin 5 या sin theta कुछ भी या एक और shortcut करवाय था force into perpendicular distance from the axis किया था हमने principal movement भी किया था टॉर्क भी किया था टॉर्क निकालना भी सीखा था यह पहला तरीका था torque निकालने का एक और formula होता है यह तो formula होता ही होता है एक और formula है कैसे जैसे laws of motion में हमने formula किया था force is equal to mass into acceleration किया था इस उस chapter में force use करते है इस chapter में क्या use करते है torque उसमें inertia use करते है mass को और इसमें moment of inertia तो इसमें a use करते थे इसमें alpha एक और formula torque निकालने का torque is equal to i times alpha क्या यह point clear है यह यह तक अब torque निकालने के कुल मिलाके कितने तरीके आपके पास 2 या तो rf sin y या फिर i into alpha यह यह तक अब अगर हम laws of motion में वापस चलें तो हमने क्या सीखा था कि आपके पास अगर 1 kg का mass है इसके ओपर 10 newton की force हमने लगाई और 2 newton की इसे ने operate लगाई और इस system a के साथ move कर रहा है तो net force क्या है net force है बड़ी force में से छोटी force को क्या करना है minus तो net force क्या है बड़ी force minus छोटी force is mass into acceleration मैं यह कहना चाहता हूं कि जब मैं formula बोलता हूं f is ma तो f का मतलब यहाँ पर force applied नहीं है यहाँ पर net force है point number one clear उसी तरीके से जब मैं formula यूज करूंगा torque is I-alpha तो यहाँ पर टर्क का मतलब क्या है net a torque है क्यों? जैसे यह कुई भी hotsoni disk है disk को एक force E.X4 यहाँ लगी जो disk को ऐसे घुमारी है E.X4 यहा लगी जो disk को ऐसे घुमा रहे है तो E.X4 clockwise गूमा सकती है इसके अंदर, जो net torque का मतलब किया है, clockwise और anti-clockwise torque का subtraction, जो भी होगा, net torque होगा इस I-alpha, यह step clear है, कैसे use करना है, अभी बताओंगा इसको कैसे use करना है यह समझ में आ रहा है कि torque का यह formula torque इस I-alpha कहा से आया ठीक, यह मेरा तरीक है समझाने का कि देखो जैसे loss of motion करते थे, वैसे ही rotational के अंदर concept लगया लेकिन books ऐसे नहीं समझाती, books समझाती है कि देखो एक body है, जो goal घूमरी है, और alpha के साथ घूमरी है, alpha का मतलब है कि speed omega बढ़ती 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 जारी है, तो इसमे alpha present है, इसमें बहुत सारे particles है, M1, M2, M3 up to Mn और बहुत सारे particles की tangential acceleration भी होगी, A1, A3 up to An और बहुत सारे particles जब घूम रहे हैं तो हर particle पर torque भी होगा तो अगर मैं first particle का torque पूछूँ, तो क्या होगा, force into R1 force F1 into, जो भी इसके ओपर force लगी F1 into इसका perpendicular distance कितना है, R1 और force क्या होता है, mass into acceleration, तो पहला torque कैसे निकलेगा, पहला torque निकलेगा R into F से, F क्या होता है, mass into acceleration, अब यह acceleration कैसी है, इसके लिए tangential है क्योंकि यह अपनी circle में घूमेगा, R1 circle में घूमेगा, R2 वाला R2 circle में घूमेगा, R3 वाला R3 circle में घूमेगा and so on, तो इसके अंदर, tangential acceleration A क्या है, R alpha, तो इसके अंदर जो पहला particle है, A1 is R1 alpha, A2 is R2 alpha, AN is Rn alpha, तो यहां पर torque क्या है, R into F, F क्या है, mass into acceleration, acceleration क्या है, R alpha, यह पहला torque आ गया, ऐसी second particle के torque में M2 R2 कर दो, third में M3 R3, Nth में MN, Rn कर दो, total torque क्या होगा, सभी particle के torque को मिला दो, सभी particle के torque को मिलाएंगे, तो क्या जाएगा, total torque आ जाएगा, total torque में alpha को common निकाल लो, तो क्या बचा, M1 R1 square, M2 R2 square, M3 R3 square, जिसको क्या बोलते है, total moment of inertia, I, तो formula क्या होगा, torque is equal to I alpha, मेरे किताब से बोला तरीका जादा बेटर नहीं है, यह ठीक नहीं है, ठीक है, आएगा निवा प्रूफ करना वैसे, पर आपको किताब भी बाते बताएंगे कि किताब कैसे करती है, किताब कहती है कि यह कोई तरीका नहीं है, जैसे F is M into A, ऐसी torque is I alpha, यह कोई तरीका नहीं होता, यह हमारे तरीके है, बुक कहती है कि आप क्या करने है, आपने हर तर्क को मिलाने है, और फिर प्रूफ करने है, तर्क is I alpha, पर हम नहीं मिलाएंगे, हमने पता है कि तर्क is equal to I alpha formula exist करता है, ठीक है यहां तक, इसके बाद, इसकी जो application है, बड़ी important है, देखा लगता है question, laws of motion का question है, जिसमें पुली है, पुली के यहां दो masses है, 3 kg, 2 kg, और मुझे क्या निकालना है, इनकी acceleration निकालना है, तो मान लो यह नीचे जा रहा है विजन acceleration of A, और यह उपर आ रहा है विजन acceleration of A, और अगर मैं कहूं कि इसमें acceleration निकालो, तो क्या करोगे, तो क्या करोगे, त यह force कितनी है, 3G, यह force कितनी है, 2G, मैंने laws of motion में सिखाया था कि tension TNT, tension TNT, जो सेम रहती है पुली string में, इसमें सेम नहीं है, क्यों, क्या difference है, इस question में, laws of motion के question में, उसमें पुली massless थी, इसमें पुली का mass है, इसमें पुली का mass है, यह फरक है, और जब पुली का mass है, तो पूरे system में कितने masses हैं, 3, 1, 2, और 3, दो mass नहीं है, दो mass में एक tension होती है, TNT, 3 mass में, इस और इस mass में tension T1, T1, इस और इस mass में tension T2, T2, clear है यहां तक tension T1, T1, T2, T2, यह याद रहेगा, अगर पुली का mass नहीं है, फिर तो tension TNT, अगर पुली का mass है, तो यहां पर tension T1, T1, यह पर tension T2, T2, clear है यहां तक tension change हो गई, अगर मुझे A निकालना है इसका, तो क्या rule है, laws of motion का 3G, minus T2, is 3 into A, पहली equation, और यह उपर जा रहा है, तो equation क्या बनेगी, T1, minus 2G, is 2 into A, दो equations clear है यहां तक, सही है, पर एक problem है, कितने variables हैं, 3, T1, T2, और A, जबकि laws of motion में tension same होती थी, त में 3 variables है, क्या है point clear है यहां तक, अब मेरे को कम से कम कितने equation चाहिए, 3, तो तीसरी equation कहां से आएगी, pulley से, pulley को treat किया जाता है, like a disk, pulley is a disk, तो pulley जो है, वह एक disk है, disk का free body diagram बनाए, disk को अलग बनाते है, यहां पर tension T1, यहां पर tension T2 है, तो यह tension T1, तो यह tension T2 है, बन गया, एक मैं यहां force लगा रहा हूं, T2, तो pulley कैसे घुमेगी, clockwise, और अगर यहां force लगा रहा हूं T1, तो tangential force से pulley कैसे घुमेगी, anti, clockwise, ऐसे होगा, यहां से force लगेगी, clockwise, यहां से force लगेगी, anti-clockwise, clear है यहां तो T2 भी torque generate करेगा, T1 भी torque generate करेगा, और इसका axis of rotation क्या होगा, pulley ultimately घूम क यह axis of rotation है, obviously इसके बाउट घूमरी है, तो axis है, तो T2 का torque क्या होगा, T2 into perpendicular distance axis है कितना है, R, तो क्या बनेगा, R into T2, और ऐसी इसके अदर क्या बनेगा, R into T1, मैनस क्यों किया, क्योंकि ए clockwise torque का, एक nt, clockwise torque है, clockwise torque है, clockwise torque बढ़ा होगा, nt, clockwise torque क्यों बढ़ा होगा, क्यों क्यों अगर मानलो, यह 10 kg होता, यह 3 kg होता, तो पुली कैसे घूमती, anti-clockwise, फिर T1 का torque बढ़ा होता, T2 का छोटा होता, equation मनती, T1R, minus T2R, वो तो क्योंकि अमने, यह mass बढ़ा है, मैं पता लग चुक है कि clockwise घूम रहे है, तो इसलिए clockwise बढ़ा है, तो decide आपको question में करना पड़ेग ठीक है, यहां तक, तो यह question clear है, यह net torque है, और मैंने आपको क्या सिखाया, आज जो net torque होता है, वो क्या होता है, I into alpha, तो I into alpha ही रहा, अब पुली क्या है, disk है, disk का moment of inertia क्या होता है, half, MR square, तो half MR square, फिर यह देखो, यह जो पुली है, इस पुली की यहां की tangential acceleration A है, क्योंकि 3G कैसे जा रहा है, A के साथ, और इसका radius का है, R, और यह घूम रहा है with alpha, तो अगर आपको यादो रूट, circular motion किया था, हमने, circular motion में equation होती थी, V is equal to r omega, where V was tangential velocity, और ऐसे एक और equation है, A is equal to r alpha, where A is tangential acceleration, तो A acceleration पुली के लिए क्लिए क्या है, tangential है, यह देखो, A acceleration tangential है, alpha पुली का हमें, मालो alpha, माल लेते हैं, तो A is equal to r alpha, तो alpha क्या होगा, A by r, तो आप alpha की जगा, क्या put कर सकते हो, A by r, clear है यहाँ तक, 1 r यह कट गया, 1 r इससे कट गया, तो क्या गई, equation आगे T2 minus T1 की, तो एक और equation त्यार हो गई, दो equation पहले त्यार है, एक और त्यार हो गई, इनको simultaneously solve कर कर के T1, T2 and A can be calculated, बस law of motion में, एक extra term है, वो है talk, क्या इस step समझ में आया, तो काफी लोग पूछते भी थे law of motion में, तो पुली का मास होता तो, फिर क्या करते, मैं क्या कहते हैं, ने ने इसको बाद में करेंगे, करें तो चुपो ज़ादे, चलो कोई बात ने, ने ने सर, ब जब बुक वाला कहता है कि लोग पुली का मास समत लेना, तो समयधार ही है, उसको पता है कि करें ने पाएंगे, पॉइंट समझ में आ रहा है यहां तक, लेकिन अब आज के बाद कर पाएंगे, जैसे, ऐसे कोश्चन अपने बड़े देखे, यह देखो, 3 kg, 2 kg, 3 kg नीचे जा रहा है, 2 kg ऊपर जा रहा है, तो एक्सलेशन निकालो, प्रॉब्लम है, पुली का मास है, पुली का मास ना होता, फिर तो लोग मुझ का सिंपल प्रॉब्लम था, पुली का मास है, बाग की डागरम सेम है, 3G, 3G, sin 30, 2G, sin 60, इसका मास है, तो यहां पर टेंशन, T1, T1, क्या पॉइंट क्लियर है यहां तक, ठीक है यहां तक, तो अब इसमें, यह नीचे आ रहा है, तो पहली एक्वेशन क्या, 3G, sin 30, minus T1, 3 है, और यह उपर जा रहा है, तो T2, minus 2G, sin 60, 2A, तो एक्वेशन क्लियर है, ठीक है, यह पुली है, इस पुली को अलग बना लें, तो एकस्पोर्च T1 है एकस्पोर्च T2 है, तो जो T1 force है वो tork क्या क्या करेगी T1 into R or T2 क्या क्या करेगी T 2 into R, कौंसा torque बढ़ा होगा NT, so एकस्पोर्च Г on понять between net torque एंट or क्या होगा, clockwise torque minus NT clockwise torque is equal to I times alpha, सही है, clear है क्लियर है यहां तक, ठीक, तो यहां से R καौ मन आ गया, moment inertia, यह रिपीट ही है, तो R से R cancel, R से R cancel, फिर एक और equation आगी, फिर तीन equations को simultanely install करके, A, T1, T2 can be calculated. Method समझ में आ रहा है, सब कुछ laws of motion है, तो chapter मतलब कि revise करवा के छोड़ेगा पूरी physics. परे rotational kinematic लियाया, फिर अब क्या लियाया, फोर्स लियाया, अब अगले एक्षर में फ्रिक्शन लियायेगा, फिर वर्क अनरजी पार लियायेगा, तो बोला था ना, यह चैप्टर सब को एक एक बाद टच करता हुआ जाएगा, बस हमने सारा काम linear में किया, यह सारा काम, रोटेशनल में करवाएगा, यह फरक है. पॉइंट समझ में आ रहा है, लॉजिक समझ में आ रहा है, क्या लॉजिक है, यह कोशन देखा लगता है. झाल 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 की जाल की इअ कि यार जुआ कुमी कहा है यां तक लो फिल कॉश्चन देखते हैं कुछ्चन है कि एक रॉढ है जणा है लॉढ हम एक रॉढ खिड चार शचार में किया एक टार्व काक डिया यह चैनको इसक और आप आप रोड पहले इदर हैगी भो में पर नीचे भी आएगी जाएगीNow यह मैं जाएगी सयाट जाएगी. तो rule number one, इसका axis क्या होगा, rod के घूमने का, rod का axis O होगा, समझ रहो इस बात को, इस axis के बाउट rotation होने माला है, point number one clear, point number two, बताओ, अगर यह axis है, तो इसका moment of नर्शा क्या होगा, rod का, इस axis के बाउट, ml square by 3, rod का center axis answer क्या देता है, ml square by 12, और corner का axis क्या देता है, ml square by 3, last time किया था हमने, ml square by 3, तो यहाँ पर I की value क्या होगी, ml square by 3, question क्या है, question है, मुझे सबसे वहले torque निकाल के बताओ, क्या होगा, अब torque हमने किया होगा, पिछली sheet में, torque क्या होता है, यह rod नीचे क्यूं आई, कौन सी force ने नीचे किया रहा, इसका weight और weight कहा है करेगा, इसके center of mass पे, तो center of mass center पे है, at a distance of L by 2, और force कितनी है, mg, ठीक है यहां तक, अब इसमें, मुझे एक बाद बताओ, यह axis है, यह तो काट दिया, force mg into perpendicular distance कितना है, L by 2, तो torque क्या होगा, mg into L by 2, क्या step clear है, पहला question, torque निकालो, एक answer आगया, दूसरा question, वो गएगा, ठीक है, rod पहले यहां, rest पे लटकी हुई थी, आपने string काटी, तो omega बड़ेगा, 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 और बड़ेगा, नीचे गिरते गिरते, omega rotation बड़ेगी, speed बड़ेगी, speed बड़ेगी, तो alpha generate होगा, तो बोलो alpha क्या होगा, अब torque के दो formula है, एक formula हमने निकाल दिया, और दूसरा एक i times alpha, तो एक काम क्यों नहीं करते, इस torque को, और i alpha को equate कर दो, equate कर दिया, i का rod का moment और अरश्या क्या put करेंगे, आपर ml square by 3, solve करो, l से l cancel, alpha आगया, तो कैसे alpha आएगा समझ में आ रहे है, अब इस lecture में कुछ rotation की feeling आ रहे है, चीजें घूम रही है, अभी तक तो अगर ये axis और घूम में, अगर ये axis और घूम में, की rod घूमेंगी, तो alpha जनेरेट करेंगी, point clear है, तो एक alpha, R, F से निकलेगा, और एक alpha, I, alpha से निकलेगा, तो mass से alpha can be calculated, तो ये answer clear है, तीसरा question आएगा इसके उपर, की, जो center of mass देख रहे हो, ये rod का center of mass है, ये रहा, मैं rod string को काट रहा हूं, center of mass कैसे घूमेंगा, इसको देखना, ये rod यहाँ पर है, फिर ये rod यहाँ पर है, फिर ये rod यहाँ पर है, फिर ये rod यहाँ पर है, बताओ, center of mass का path क्या होगा, center of mass path linear होगा, goal होगा, circle होगा, ellipse होगा, क्या होगा, कितने लोग एतने circular होगा, center of mass मास पूछ रहा हूं किस path में घूमेगा देखें यहां पर है फिर जब بة सेंटर आगे को यह देखो तो path followed क्या है circle को डाउट इसमें तो center of mass किसमें घूम रही है na तो question तो question है centra of mass या होगा do क्या होगा acceleration जब यह यहाँ पर ऑ तो मास ऐसे मूँप कर रहा है तो Verf aí कि है Left पूरे path में acceleration of center of mass tangential है और circular motion में A क्या होता है? R-alpha A जो होता है, उसका formula क्या होता है? R-alpha और हमने क्या निकालना है? A ही तो निकालना है center of mass के लिए अब center of mass क्योंकि circular path follow कर रहा है तो center of mass का A क्या होगा? R-alpha अब alpha निकाल चुकी है पिछले part में इस पूरे alpha को उठा के यहां पर पुट कर दो answer acceleration of center of mass आ गया. कोई doubt इसमें तेखो कहां से कहां नि start होई थी पहले torque फिर आए फिर आए के बाद alpha alpha से acceleration of center of mass समझ में आ रहा है यहां तक कोई doubt इसमें, देखो इसमें मैंने यह समझाया कि जैसे suppose आपके पास जो रॉड थी वो कैसी थी यह देखो आपके पास यह देखो आपके पास यह रॉड है ठीक आपके पास यह रॉड है ठीक तो center of mass center of mass center of mass center of mass and center of mass ठीक है तो आपके पास यह rod है तो यह center of mass ऐसे घूम रहे देख रहे हो circle तो acceleration of center of mass क्या होगी? Tangential यह देखो अगर आप rod को ना देखें सिरफ यह circle देखें तो tangential है और tangential acceleration क्या होती है? Tangential acceleration is always equal to r times alpha तो alpha आपने पिछले पार्ट से निकाल दिया तो acceleration of center of mass can be calculated कोई डाउट इसमें? Point संज में आ रहे हैं यहां तक? ठीक है तो यह इसके पास यह value आ गई next है इसी question का अखरी part है tension निकाल दो rod में क्या होगी? वह उपर string में क्या होगी? tension एक string तो तो तूट गई दूसरे में tension क्या होगी? जब हम tension निकालते हैं तो concept किसका यूज करते हैं? laws of motion का laws of motion में shape matter करती नहीं है rod की shape बड़ी है, छोटी है, कोई फर्क नहीं पड़ता आप ऐसा imagine, यह diagram तो बड़ा diagram है एक रसी उपर थी आप shape draw ही मत करें आप imagine करें कि यहां पर total mass कितना है rod का M क्योंकि जब हम question करते थे यह block का mass M rod का mass M, car का mass M point muscle लेते थे, shape matter नहीं करती ही उसमें, तो M, और इसके अंदर कौन इसको नीचे गेर रहा था? weight mg, तो अगर यह नीचे गिरती है, और center of mass पे mass M है, और यह rod नीचे गिरती है with an acceleration of a center of mass तो यह यह बरिएगा diagram mg rod को नीचे लेके जा रहा है, t ऊपर है, और rod नीचे गिर रही है with an acceleration of a center of mass तो यहां से mg equation क्या बनेगी? बड़ी force नीचे गिर रही है, तो mg minus t is equal to ma तो यहां से acceleration of center of mass हम निकाल चुके है, solve करके किसकी value आजाएगी? tension p की value आजाएगी